नजाने कितने दिनों से पवन और खिसारी के फैंस चाह रहे हैं कि ये दोनों एक साथ एक फिल्म में नजर आए और जब से अक्षरा सिंग आउट हुई है पवन सिंग के लाइव से पवन सिंग ने खिसारी लाल यादों के साथ हर भरसक नजदीकी बढ़ाई है और उनके इसी नजदीकी का फाइदा हो रहा है पवन और खिसारी के फैंस को जी हाँ आपने सही सुना हम आपको दो ऐसी तस्वीरे दिखाने वाले हैं जिससे आपको ये कनफर्म हो जाएगा कि पवन और खिसारी जल्द ही एक बिग बजट फिल्म में साथ नज़र आएंगे पहले आप देखिए डेरेक्टर उमर खान जो भोजपूरिया डेरेक्टर है उन्होंने पवन सिंग के साथ एक फोटो पोस्ट की जिसके बाद उन्होंने कैप्शन में लिखा कि भोजपूरी के एक बहुत बड़ी प्रोजेक्ट के लिए वो पवन सिंग से मिले और ठीक तुरंट उसी के बाद उन्होंने खेसारी लाल यादों के साथ एक फोटो अपने इंस्ट्राग्राम एकाउंट पे पोस्ट गी और नीचे वही कैप्शन लिखा जो उन्होंने पवन सिंग के मिलने के बाद लिखा था कि भोजपूरी के एक बड़े प्रोजेक्ट के लिए वह इन से मिले इन कैप्शन्स को देखकर इसे साफ जाहिर होता है डिरेक्टर इम्रान खान ने मन बना लिया है कि वह पवन और खेसारी के साथ कोई न कोई प्रोजेक्ट करेंगे ही करेंगे जिस तरह से उन्होंने ये फोटो पोस्ट की है पवन और खेसारी के साथ इससे ये साफ जाहिर होता है कि ये दोनों भी मन बनना चुके हैं कि एक साथ एक फिल्म में आने के लिए हाँ ये खबर देने वाले हम आपको पहले हैं और इस फिल्म और इस प्रोजेक्ट से जुड़ी हर खबर हम आपको लगातार देते रहेंगी अभी आपको ये बता दे कि इस फिल्म पे अभी बात चल रही है जिसमें पवन और खेसारी एक साथ एक सिल्वर स्क्रीन को शेयर करने के लिए हा कह दिया है ये पवन और खेसारी के फैंस के लिए बहुत बड़ी बात है और बहुत बड़ी खुस खबरी भी है साथ ही साथ ये भोजपुरिया इंडस्ट्री के लिए भी बहुत बड़ी बात है कि पवन और खेसारी एक साथ एक फिल्म में नजर आए हाँ इस फिल्म से रिलेटेड हर जानकारी जैसे कि हम आपको पहले बता चुके हैं देंगे इस फिल्म का नाम अभी तै नहीं हुआ है लेकिन जैसे ही कोई official announcement होती है हम वो पहले होंगे जो आपको बताएंगे कि इस फिल्म का आगे प्रारूप क्या होने वाला है तो इस खबर से संसनी तो मची गई होगी पवन और खेसारी के फैंस के लिए बोजपुरी जगत की होट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलिए